अब आगे बढ़ते हैं। अब इसको देखिए ग्यारहवां नंबर को। चैनल में यदि पहले बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक अवश्य करना। आप यदि वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। अब इसको देखिए, इसका उत्तर क्या होगा बताइए। बहुत सरल है, आराम से बना लेंगे। अब देखेंगे एक तरीका और होता है इसमें कि आप ऐसे प्रश्नों को अपने ऑप्शन से बाहर कर दो जो इससे बिल्कुल मैच नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल मैच नहीं हो रहा है, ये भी नहीं हो रहा है, तो आपके पास सोचने के लिए पहला और दूसरा बचा हुआ है, ठीक है। अब पहला और दूसरा को ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर ये जो है परफेक्ट दिखाई दे रहा है। सोचने के अलग-अलग तरीके हैं, हम एक ही तरीके से सोचें ये पॉसिबल नहीं है। हर बच्चे की सोच अलग-अलग होती है। आपको जिस तरीका से सरल लगता है उसी तरीका को अपनाइए जिसमें आपको कम समय लगता है। हाँ, लेकिन हमने जो तरीका बताया एक दो तीन चार, ये जो है सभी में लागू होता है, ठीक है। आगे और प्रैक्टिस करते जाएंगे, आपको इसका अभ्यास बेहतर तरीके से होता जाएगा। अब बारहवां नंबर का प्रश्न देखिए, बताइए बारहवां नंबर का प्रश्न देखिए, इसको मैं मिटाया हूं तब तक। हाँ बताइए, बारहवां नंबर के प्रश्न को देख के बताइए। कंफ्यूजन है, हड़बड़ी नहीं करेंगे, ठीक है, बताइए। हाँ, अब ध्यान से देखोगे तो क्या हो रहा है, आप इसको दो तीन तरीके से देख सकते हो। पहला तरीका हमारा ये होता है कि हम इसको इस प्रकार से देखिए, ये क्या हुआ है, यहाँ पे जाके पलट गए हैं। देखो ये बिल्कुल यहाँ से पलटा है। अगर मैं इसको इस कागज़ के रूप में लेता हूँ, ठीक है, ये कागज़ है तो इसका टुकड़ा है, तो ये जाके इस प्रकार से ऐसे पलटा हुआ है। तो जब ये पलटा है तो ये भी पलटेगा, एक तरीका हुआ। दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ से देख रहे हैं ये जो है यहाँ से अर्धवृत्त बन रहा है, तो यहाँ भी अर्धवृत्त बनेगा, यहाँ भी अर्धवृत्त बनेगा, और उसके बाद देख सकते हैं प्लस प्लस है तो यहाँ भी प्लस होगा, यहाँ भी डॉट होगा। ऐसे देख सकते हैं, आपके देखने का तरीका है, आप किस रूप से देखते हैं। लेकिन जो तरीका हम यहाँ पे बता रहे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, वो यहाँ पर भी लागू हो रहा है। अब इस अनुसार से देखोगे तो ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन तो हो ही नहीं रहा है, ठीक है। अब आपके पास सोचने के लिए ये बचा है और ये बचा है, क्योंकि यहाँ पर प्लस आएगा तो यहाँ पर भी प्लस है, यहाँ पर भी प्लस है, लेकिन इसमें इस प्रकार की बनावट को आप देखोगे तो बिल्कुल अलग है, तो ये भी आउट हो गया, तो बचा क्या ये, तो ये आपका पहला जो ऑप्शन है वो सही उत्तर हुआ। अब हम चलते हैं तेरहवां नंबर के प्रश्न पर, ठीक है। ये बहुत सरल है, देख लीजिए, बता देंगे तुरंत, इसमें ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तीन लाइन में है तो देखिए किसमें पूरा होगा ये, ये चौथा, ठीक है। इस चौदह नंबर भी बहुत सरल है, देखिए ये इस प्रकार से बनेगा, यहाँ पे एक डिब्बा बनेगा, आप देख सकते हैं ये है, ठीक है। इसको हम हटा देते हैं। अब उसके बाद देखिए पंद्रह नंबर, थोड़ा सा आपको समझना है, ठीक है। पंद्रह नंबर को ध्यान से देखिए, यहाँ पे चतुर्भुज है, दो वर्ग है, तो यहाँ पे दो वृत्त है, तो यहाँ पे दो वृत्त है तो क्या होगा यहाँ पे बताइए, यहाँ पे क्या होगा, हाँ बताइए बिल्कुल। हाँ, अब यहाँ पे क्या होता है, हमने कहा कि यहाँ पर दो वर्ग है तो यहाँ पे दो वृत्त है, दो वृत्त है तो यहाँ पे दो वर्ग होगा। अब देखिए कंफ्यूजन कहाँ हो सकती है, कुछ बच्चे ऐसे सोच सकते हैं कि इसमें दो वर्ग है, इसमें तीन वर्ग है, इसमें दो वर्ग है, इसमें भी दो वर्ग है। तो बच्चों ऐसा नहीं है, ये जो आउटलाइन दिखाई दे रहा है ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये सभी में रहता है, देख सकते हो ऊपर जा करके देखिए सब में है ये, ठीक है। तो ये इसका आउटलाइन है, ये जो डिब्बा है ना ये, ये इसका आउटलाइन है। तो इसके अंदर में केवल एक चतुर्भुज है, दो नहीं है, ठीक है। अब ये इसका आउटलाइन है तो इसके अंदर में दो चतुर्भुज है, ये तीन नहीं है, ध्यान रखेंगे। तो ये दो चतुर्भुज वाला ही यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो ऐसी छोटी छोटी बातों को आपको ध्यान रखना है, गलती करोगे तो चूक जाओगे। हम सोचते रहते हैं कि हम तो सही तरीके से बना रहे हैं, लेकिन आपके द्वारा किया गया एक गलती आपके परीक्षा में पास नहीं होने का कारण बन सकता है, इसलिए संभल के कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अब सोलह नंबर का प्रश्न देखिए और बताइए। बिल्कुल इसमें भी वो चीज़ लागू होगा। ये ये जो है क्या हुआ, यहाँ से पलटा है, देखिए ये इस प्रकार से पलटा है, ठीक है। तो ये क्या होगा, यहाँ से भी पलटेगा, तो इस प्रकार से यहाँ एक लाइन खिंचाएगा और ऐसे। देखिए अब कौन कौन सा आ रहा है, ये तो नहीं होगा, दूसरा नहीं होगा, चौथा नहीं होगा। अब क्या बचा, पहला और तीसरा, दोनों लगभग एक जैसे दिख रहे हैं। हमें हड़बड़ी से कि कभी इसे कभी इसे नहीं लगाना है, हमको समझना है कि दोनों में अंतर क्या है। अगर दोनों एक तरह से दिखाई दे रहा है तो दोनों में कुछ ना कुछ अंतर है, उस अंतर को आपको समझना है। तो देखिए इसके बीच का जो गैपिंग है उसको देखो और इसके बीच का गैपिंग को देखो, फिर बताओ कि कौन सा सही होगा। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि पहला जो ऑप्शन है परफेक्ट हो रहा है, तो आपको पहला ऑप्शन को यहाँ पर क्या लगाना है, ओएमआर शीट में गोला लगाना है। ठीक है, अब हम चलते हैं अगला प्रश्न की ओर, सत्रह नंबर के प्रश्न। ये चार प्रश्न और बचे हुए हैं, फिर हमारा वीडियो आज का क्लोज हो जाएगा। अगले वीडियो में हम इसके बाद का सीखेंगे। चलिए अब इसको ध्यान से देखिए सत्रह नंबर को और बताइए कौन सा सही उत्तर होगा। बताइए, सोचिए, थोड़ा सा कठिन है, कमेंट कीजिए। बहुत से बच्चों का उत्तर जो है दूसरा आया है, जो कि गलत है। इसीलिए मैंने कहा था पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसको ध्यान से देखो। ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसको आपको ध्यान से समझना है। अब देखिए ये जो है यहाँ पे, सॉरी, यहाँ पर इस प्रकार से है पॉइंट, ये क्या हुआ है, थोड़ा सा ऐसा 45 अंश घूमा है, देख सकते हैं यहाँ से यहाँ। इस नोक की बात करो, यहाँ पे नोक है, यहाँ पे नोक, क्या हुआ है, ये पूरा नहीं घूमा है, केवल 45 अंश घूमा है। अब इसे देखिए, नोक कहाँ पर है इसका, यहाँ पर है, तो ये भी 45 अंश घूमेगा तो कहाँ पे जाएगा बताइए, कहाँ गया मेरा पेन का नोक, यहाँ पे गया। तो इस स्थान पर कौन सा पॉइंट आ रहा है, देखो कौन सा आ रहा है, पहला आ रहा है, तो पहला ही इसका सही उत्तर होगा। हालांकि देखने में कभी-कभी ये और ये एक जैसे दिख रहा है, अगर इसको और इसको एक जैसे मानते तब मानते हम, यहाँ पर जो चित्र है उसको इसे हम तब मानते जब इसी प्रकार से ये दिखता, बिल्कुल कोई चेंजेस नहीं होता, तब हम इसे लेते। लेकिन आप देख रहे हैं दोनों की दिशा में अंतर है, ठीक है, इसलिए हमको दिशा के आधार पर यहाँ पर सोचना होगा। हमने इसलिए कहा था कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो यहाँ पे यदि हम पहला के साथ साथ चौथा को मैच कराते हैं तो तीसरा और दूसरा भी होता, लेकिन जो कि नहीं हो रहा है, इसलिए आपके जो सोचने का तरीका है बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस रूप में आपको सोचना है। ठीक है, एक नंबर आपका लॉस हो गया था। अब आगे बढ़ते हैं अट्ठारहवां नंबर के प्रश्न पर, इसे देखिए और बताइए। चलिए, बताइए, सोचिए। ये त्रिभुज है, यहां पर क्या हुआ है देख सकते हैं, ये चतुर्भुज एक वर्ग है, तो यहां पर क्या होगा सोचिए, बताइए अब। क्या यह होगा या तो नहीं होगा, ये ऊपर, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये आपका सही उत्तर है। इसको क्या करना है, गोला लगाना है ओएमआर सीट में। अब आखिरी के दो प्रश्न बचे हुए हैं। अब इसको देखिए, उन्नीसवां नंबर के प्रश्नों को देखिए, बताइए, जल्दी कमेंट करें। हाँ, अब देखो ये क्या हुआ है, इस प्रकार से ऐसा मैच बना हुआ है, पहला और दूसरा में इस प्रकार से संबंध है, तो तीसरा चौथा क्या होगा, ये ऐसे होकर के ऐसे निकलेगा। तो ऐसे निकलने के लिए देखिए कौन सा आ रहा है, उन्नीस नंबर आ रहे हैं, बिल्कुल सही। बहुत से बच्चों का यहाँ पे कमेंट भी आ गया, उन्नीस नंबर है। अब अगला और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न बहुत सरल है, लेकिन हड़बड़ी में बताओगे तो कई बच्चे इसको उत्तर दे देंगे, कई बच्चे इसको उत्तर दे देंगे, कई बच्चे इसे उत्तर दे देंगे, लेकिन सही उत्तर क्या है बताइए। अब इसको ध्यान से देखोगे तो क्या हो रहा है, जैसा यह है वैसा यह भी है, तो जैसा ये है वैसा यहाँ पर भी होगा। तो देख सकते हैं बिल्कुल हूबहू ऐसे कौन सा है, ये वाला है। तो बीसवा का जो है चौथा सही उत्तर है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने आकृति पूर्ति के अंतर्गत 20 प्रश्नों का अभ्यास कराया। अब इन प्रश्नों में आपको रटना नहीं है, समझना है, क्योंकि जो परीक्षा में चित्र आएंगे बिल्कुल अलग रूप में आएंगे। हाँ, लेकिन आपने जो पैटर्न समझा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसको हमेशा याद रखना, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो आज का क्लास कैसा लगा कमेंट जरूर करना, अपने दोस्तों तक शेयर करना और कल के क्लास को जरूर अटेंड करना। धन्यवाद।